Hello everyone, welcome to Yes Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में MP GK के जो आप लोग की सीरीज चल रही थी उसका Part-3 करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज शुरू हो रही है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना का प्रारंभ कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को बता दूं। साथ ही साथ आप लोगों को बता दूं, आप लोग यदि इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोग को Yes Academy टीम आप लोगों को इंस्टाग्राम, ट्विटर सभी जगह मिल जाएगी, आप लोग जाके फॉलो कर सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है आप लोग बताइए, इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अप्रैल 2008 में मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत की गई थी, यानी प्रारंभ की गई थी। आप लोग को याद रखना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट सवाल है, निम्न में से कौन से युग्म गलत हैं? इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो गलत है? राइट आंसर होगा ओंकारेश्वर खंडवा, ठीक है, एक गलत है। बावन गजा जो है बड़वानी में स्थित है, गौतमगिरी इंदौर में, सोनागिरी जो दमोह में है, लेकिन ओंकारेश्वर कहाँ पे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, ये गलत है तो सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है ओंकारेश्वर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का वह कौन सा प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जिसमें देश का 10वां और प्रदेश का प्रथम जैव मंडल रिजर्व घोषित किया गया है? राइट आंसर होगा पंचमढ़ी। कौन है? पंचमढ़ी। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य को प्रोजेक्ट टाइगर को नवीन क्षेत्र में शामिल किया गया है। किसको किया गया है? ये किया गया है संजय नेशनल पार्क और संजय डुबरी दोनों को, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है, आप लोग को याद रखना है। चलिए आप लोग बताइए कि ये संजय नेशनल पार्क जो है किस जिले में स्थित है? क्या है? संजय नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट सवाल है, गोविंद बल्लभ पंत सागर आधा उत्तर प्रदेश में आधा मध्य प्रदेश में बना है, मध्य प्रदेश का यह किस जिले में स्थित है? जो गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना है आधा उत्तर प्रदेश में आता है, आधा मध्य प्रदेश में, लेकिन मध्य प्रदेश किस डिस्ट्रिक्ट को में यह स्थित है, किस जिले में शामिल है, आप लोगों को बताना है। सीधी, सतना, डिंडोरी, अनूपपुर। राइट आंसर होगा सीधी। क्या है? सीधी, आप लोग को याद रखना, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, मध्य प्रदेश किस जिले में हरसौड़ यानी जिप्सम पाया जाता है? हरसौड़ यानी जिप्सम पाया जाता है। राइट आंसर होगा शिवपुरी में। कहाँ पे? शिवपुरी में पाया जाता है, आप लोग को याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, भारत में सबसे अधिक उद्योग विहीन जिले निम्नलिखित में से किस राज्य में है? भारत में सबसे अधिक उद्योग विहीन जिले किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश में।
ठीक है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा, आप लोग को ध्यान रखना है। आप लोग को बता दूं चैनल पे अभी जुड़े हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग को मैराथन क्लास जल्द से जल्द प्रोवाइड करवाई जाएगी, जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे आप लोग Group5 एग्जाम के लिए। ठीक है, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के विभाजन से प्रदेश को सर्वाधिक क्षति किस क्षेत्र में हुई है? मध्य प्रदेश के विभाजन से प्रदेश को सर्वाधिक क्षति किस क्षेत्र में हुई है? ये आर्थिक क्षेत्र में हुई। किसमें? आर्थिक क्षेत्र में हुई, यानी ऑप्शन डी जो होगा आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 है, प्रदेश सरकार द्वारा खेले गए क्षेत्र में निम्नांकित में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये सभी पुरस्कार जो है खेल के क्षेत्र में दिए जाते हैं। कौन कौन से हैं? विक्रम, एकलव्य, विश्वामित्र। आप लोग को याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, तृतीय पंचवर्षीय योजना की समय अवधि क्या थी? यानी समय क्या क्या था, शुरू कब की गई थी, किसके किसके बीच में थी तृतीय पंचवर्षीय योजना? राइट आंसर होगा 1961 से 1966 के बीच तृतीय पंचवर्षीय योजना का समय अवधि यानी समय काल था, आप लोग को याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरछा किस जिले में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओरछा जो है टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। कहाँ पे? टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, मध्य प्रदेश किस विश्वविद्यालय ने विदेशी विश्वविद्यालय के साथ अध्ययन और अनुसंधान के लिए सहमति दी है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी डीएनए विश्वविद्यालय। कौन सा है? डीएनए विश्वविद्यालय, यानी option A sorry option B आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का वन क्षेत्र प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत होना चाहिए? कितना प्रतिशत होना चाहिए? ये होना चाहिए इकतीस दशमलव थर्टी थ्री, यानी ऑप्शन डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश जनजाति शोध एवं विकास संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है भोपाल में। कहाँ पर स्थित है? भोपाल में। ठीक है, आप लोग को याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला सवाल, मध्य प्रदेश निम्नलिखित क्रिकेटरों में से किसने भारत की ओर से टेस्ट मैच नहीं खेला है? क्वेश्चन को ध्यान से पूर्णा, इसमें पूछा कि नहीं खेला है। राइट आंसर होगा अभय खुरसिया जो है ये टेस्ट मैच भारत की यानी मध्य प्रदेश की ओर से नहीं खेले हैं। नरेंद्र हिरवानी जो है, मुश्ताक अली और राजेश चौहान जो है मध्य प्रदेश की ओर टेस्ट खेले मध्य प्रदेश की ओर से। ठीक है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी निर्मला बूच। कौन थी? निर्मला बूच, आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर होगा। अगला सवाल है, मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी झाबुआ।
मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? झाबुआ है, आप लोग को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आप लोग को याद रखना है। वहीं बात की जाए सबसे पूर्वी जिला कौन सा है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि पश्चिमी जिला तो झाबुआ हो गया, लेकिन सबसे पूर्वी जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग को ध्यान रखना है, गिर के शेर को रखे जाने हेतु किस राष्ट्रीय उद्यान यानी पार्क अभ्यारण्य का चयन किया गया है? राइट आंसर होगा पालनपुर कूनो अभ्यारण्य का यह का है चयन किया गया है। आप लोग को याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो ये रही आज की वीडियो, I hope आप लोग को पसंद आएगी। पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग जो भी टॉपिक पढ़ना चाहते हैं आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है।